हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं एमजे। फ्रेंड्स, जैसे कि देख रहे हैं ये हमारा वही रोज़ प्लांट है जिसे हमने बेर रूट करके ग्रो किया था और अभी प्लांट की कंडीशन बहुत अच्छी है। प्लांट के ऊपर सारे हेल्दी लीव्स हो रहे हैं, प्लांट के ऊपर फ्लावरिंग्स भी हो रही है, ये जो देख रहे हैं। तो अभी फ्रेंड्स मैं फ्लावरिंग्स ज़्यादा कट नहीं करूंगा, जैसे कि आगे की वीडियो में भी मैंने आपको बताया है कि जब तक इसके फ्लावर्स कम्प्लीटली खिल नहीं जाते तब फ्रेंड्स हम ये फ्लावर को यहाँ से कट कर सकते हैं। उससे पहले हमें फ्लावर्स को कट नहीं करना है, यानी कि ये जो जब ऐसी बर्ड जैसी सिचुएशन हो तब हमें फ्लावर को कट नहीं करना है, फ्लावर को ग्रो होने देना है। उसका रीज़न भी फ्रेंड्स मैंने आपको आगे वाली वीडियो में बताया था। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम ये प्लांट को फर्टिलाइज़ करेंगे। तो जैसे कि फ्रेंड्स ये जो प्लांट है अभी ओवरऑल अपनी ग्रोथ करना इसने स्टार्ट किया है। ये जो देख रहे हैं ये प्लांट की बेजल शूट एक निकल चुकी है और बड़ी भी हो चुकी है, हेल्दी बेजल शूट निकली है। और प्लांट के ऊपर ऐसे छोटे छोटे दूसरे नए नए ब्रांचेस भी डेवलप हो चुके हैं। जैसे कि ये जो फ्लावर निकला है ये एक नई ब्रांच डेवलप हुई है, उसके ऊपर ये फ्लावर डेवलप हो रहा है। यहाँ पे भी जैसे कि एक नई छोटी सी ब्रांच निकली है, उसके ऊपर फ्लावर्स डेवलप हो रहे हैं। तो जब भी आपको ऐसा लगता है कि आपका प्लांट एक ऐसी पोजीशन पे है जब उसके ऊपर से बहुत सारी ब्रांचेस दूसरी निकल सकती है, तब आपको फ्रेंड्स Calcium nitrate का यूज़ करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Calcium nitrate हमें कैसे यूज़ करना है। Calcium nitrate use करने से पहले हम Calcium nitrate के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस जान लेंगे और Calcium nitrate का रोल क्या है वो हम समझ लेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स Calcium nitrate का रोल मैं आपको बता देता हूं कि Calcium nitrate एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जिसकी वजह से आपके जो प्लांट की जो स्टेम की मोटाई है, यानी कि जो प्लांट की स्टेम, स्टेम की जो थिकनेस है, ब्रांचेस की जो थिकनेस है वो बढ़ेगी। दूसरा इसका जो बेनिफिट जो रोल है ये Calcium nitrate का वो है ये जो भी बेजल शूट है या तो प्लांट की हाइट है उसको वो बढ़ाएगा। यानी कि जो इंटरनोड्स होते हैं, यानी कि एक यहाँ से लेके यहाँ तक का जो इंटरनोड का एरिया रहता है वो बढ़ाएगा। वो एरिया बढ़ने की वजह से फ्रेंड्स आपके जो प्लांट की हाइट है वो बढ़ेगी, प्लांट की थिकनेस बढ़ेगी, प्लांट के जो नोड एरियाज है वो ज़्यादा डेवलप होंगे और प्लांट के ऊपर से लेटरल शूट ज़्यादा डेवलप होगी। यानी कि जो नोड एरियाज के ऊपर से दूसरी जो छोटी छोटी ब्रांचेज निकलनी होती है वो भी ज़्यादा डेवलप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और सबसे बड़ा रोल ये होता है कि प्लांट के ऊपर से बेजल शूट निकलने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स हमने लास्ट टाइम ये जो Calcium nitrate और पोटेशियम नाइट्रेट यानी कि तेरह जीरो पैंतालीस और Calcium nitrate दोनों को कंबाइन करके फ्रेंड्स हमने अपने प्लांट की सॉइल के अंदर अप्लाई किया था। उसके बाद से फ्रेंड्स प्लांट ने हमारे बेजल शूट निकालना स्टार्ट कर दिया है। जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स दो बेजल शूट प्लांट ने निकाल दी है। तो ये हिसाब से फ्रेंड्स Calcium nitrate हमारे प्लांट के ऊपर स्टेम रिलेटेड या तो बेजल शूट रिलेटेड या तो ब्रांचेस से रिलेटेड कोई भी फ्रेंड्स आपके प्लांट के ऊपर ऐसा डेवलपमेंट आप चाहते हो तो वो डेवलपमेंट आपको मिल सकता है। तो हर एक फर्टिलाइज़र का एक खुद का एक रोल होता है, वो हमें समझना ज़रूरी है। तो Calcium nitrate का रोल मैंने आपको बता दिया है।
अब Calcium nitrate use करने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि कैल्शियम एक ऐसी चीज़ है जो हर एक फर्टिलाइज़र के साथ कंबाइन नहीं की जाती। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि बारह इकसठ हुए, बाद में डीएपी फर्टिलाइज़र हुआ या तो एसएसपी हुआ या तो कोई भी फॉस्फोरस बेस्ड फर्टिलाइज़र जिसके अंदर फॉस्फोरस की मात्रा हो और कोई भी ऐसा फर्टिलाइज़र जिसके अंदर सल्फ़र की मात्रा हो, यानी कि जो पोटेशियम सल्फेट आता है या तो कोई भी सल्फेट आता है, सल्फ़र आता है, जिसके पीछे सल्फेट या तो सल्फ़र लगा हुआ होता है, ऐसे फर्टिलाइज़र्स के साथ फ्रेंड्स हम ये Calcium nitrate का यूज़ नहीं कर सकते। इवन मैग्नीशियम सल्फेट के साथ भी आप Calcium nitrate का यूज़ नहीं कर सकते, उसके साथ वो कॉम्पेटिबल नहीं है। तो मैग्नीशियम सल्फेट मतलब एप्सम सॉल्ट, एप्सम सॉल्ट के साथ Calcium nitrate मिक्स करके अप्लाई नहीं करना है। अगर आपको Calcium nitrate का रिजल्ट बहुत अच्छा चाहिए तो बाद में आप Calcium nitrate use कर सकते हो तेरह जीरो पैंतालीस यानी कि पोटेशियम नाइट्रेट, और बाद में उसके साथ आप यूज़ कर सकते हो मैग्नीशियम nitrate. Magnesium सल्फेट और मैग्नीशियम नाइट्रेट दोनों में से बहुत बड़ा अंतर है। मैग्नीशियम सल्फेट मतलब एप्सम सॉल्ट, मैग्नीशियम नाइट्रेट मतलब एक ऐसा फर्टिलाइज़र जिसके अंदर नाइट्रोजन है और मैग्नीशियम है। तो मैग्नीशियम नाइट्रेट के साथ आप Calcium nitrate का यूज़ कर सकते हो, तो उन दोनों को भी कंबाइन कर सकते हो, potassium nitrate plus calcium nitrate को भी कंबाइन कर सकते हो। तो ये तो फ्रेंड्स हमने रोल मैंने बता दिया कि Calcium nitrate का रोल क्या क्या है और किसके साथ ये कंबाइन हो सकता है। लेकिन फ्रेंड्स Calcium nitrate को यूज़ करने से पहले आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आपने कोई भी फॉस्फोरस बेस्ड फर्टिलाइज़र यूज़ किया है तो बाद में वो फॉस्फोरस बेस्ड फर्टिलाइज़र कम से कम पाँच से छः दिन का गैप रखिए। पाँच से छः दिन के गैप के बाद ही आप फॉस्फोरस बेस्ड फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हो, या तो आपने ऑलरेडी फॉस्फोरस बेस्ड फर्टिलाइज़र या तो सल्फर बेस्ड फर्टिलाइज़र यूज़ कर लिया है, उसके पाँच से छः दिन के बाद ही आपको Calcium nitrate का यूज़ करना है। तो ये चीज़ का ध्यान रखने जब भी आप Calcium nitrate का यूज़ करते हो। और Calcium nitrate कभी भी ओवरडोज नहीं होना चाहिए। अगर Calcium nitrate का ओवरडोज हो गया तो बाद में आपका जो प्लांट है उसके लीव्स खराब हो सकते हैं, लीव्स के ऊपर रैशेज आ सकते हैं, प्लांट डैमेज हो सकता है। तो करेक्ट डोज के हिसाब से फ्रेंड्स आपको Calcium nitrate का यूज़ करना है। तो मैंने आपको बता दिया है फ्रेंड्स कि ये चीज़ जो Calcium nitrate के डिसएडवांटेजेस, एडवांटेजेस, उसकी, उसकी कॉम्पेटिबिलिटी किसके साथ हम यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स अभी मैंने आपको बता दी है। अब फ्रेंड्स ये प्लांट को मैं फर्टिलाइज करूंगा। लास्ट फ्रेंड्स हमने ये प्लांट को फर्टिलाइज किया था एनपीके और मैग्नीशियम सल्फेट का हमने स्प्रे किया था। आठ दिन का जो शेड्यूल था वो हमने कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद फ्रेंड्स एक वीक का गैप हो गया। एक वीक के गैप के बाद फ्रेंड्स अभी मैं इसको Calcium nitrate प्रोवाइड करूंगा।
अभी फ्रेंड्स मैं इसको बैलेंस एनपीके या तो मैग्नीशियम सल्फेट कुछ भी नहीं डालूँगा। तो एक एक चीज़ का डोज चलना चाहिए, हमें कंटिन्यूस एक ही चीज़ पकड़ के नहीं चलना है। तो बैलेंस एनपीके कंप्लीट हो चुका, मैग्नीशियम सल्फेट भी कंप्लीट हो चुका। अब हम डालेंगे calcium nitrate plus potassium nitrate. Calcium nitrate plus potassium nitrate का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया होता है रोजेस के लिए। इसकी वजह से फ्रेंड्स आपके जो प्लांट के ऊपर बेजल शूट्स और लेटरल शूट्स डेवलप होगी। हमने आगे भी कैल्शियम नाइट्रेट और पोटेशियम नाइट्रेट का यूज़ किया था, उसका रिजल्ट अभी आप देख रहे हो, ये प्लांट के ऊपर बेजल शूट निकल चुकी है। तो ये कॉम्बिनेशन आपके प्लांट के ऊपर ज़रूरी है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन कब यूज़ करना है? ये कॉम्बिनेशन आपको तभी यूज़ करना है जब आपके प्लांट की ओवरऑल हेल्थ अच्छी हो, प्लांट ओवरऑल ग्रोथ कर रहा हो। यानी कि अगर आपने नया प्लांट लाए और नए प्लांट के अंदर ही आपने कैल्शियम नाइट्रेट और पोटेशियम नाइट्रेट डाल दिया तो समझ लीजिए आपका प्लांट खराब हो जाएगा। तो इसीलिए थोड़ा सा धीरज रखिए, वेट कीजिए। मेरी जो पिछली सारी वीडियोस है वो देख लीजिए। ये जो मैं पार्ट बना रहा हूँ ये कितने सारे पार्ट के बाद फ्रेंड्स अबाउट 10 के 11 वाला पार्ट होगा ये मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, मे बी Part 10 या Part 10, पार्ट 11 होगा ये। लेकिन उसके पीछे मैंने कौन-कौन से फर्टिलाइजर्स डाले हैं वो वीडियोस भी आप देख लीजिए, ताकि आपको आइडिया आएगा कि अगर आप नया प्लांट लाते हो तो किस शेड्यूल के हिसाब से हमें फर्टिलाइजर प्लांट को प्रोवाइड करना है, ताकि आपका जो प्लांट है कुछ ये हिसाब से ग्रोथ कर सके। इसी दौरान आपको हफ्ते में एक बार फंगीसाइड एंड इंसेक्टिसाइड का भी स्प्रे करना है, ताकि आपके प्लांट के ऊपर कोई भी पेस्ट वगैरह ना लगे। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको डोज बता देता हूं कि कितने डोज में हमें कैल्शियम नाइट्रेट और पोटेशियम नाइट्रेट अप्लाई करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं ये पोटेशियम नाइट्रेट ले लेता हूं, यानी कि तेरह जीरो पैंतालीस। वो वो हमें सिर्फ आधे ग्राम, आधा ग्राम जितना पोटेशियम नाइट्रेट लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, बहुत ही कम क्वांटिटी लेनी है। आधा ग्राम मोर देन इनफ होगा पर, पर पॉट के हिसाब से। अब मैं आपको आगे भी और डिटेल्स बताऊंगा, तो आप पूरी वीडियो देखिए। तो आधा ग्राम जितना फ्रेंड्स हमने पोटेशियम नाइट्रेट ले लिया है और उसको फ्रेंड्स मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, जैसे कि देख रहे हो अबाउट 200-300 एम एल पानी है, क्योंकि ऑलरेडी मेरे प्लांट की सॉइल गीली है तो ज़्यादा पानी हम यूज़ नहीं करेंगे। अब आधा ग्राम जितना फ्रेंड्स हम कैल्शियम नाइट्रेट डालेंगे। जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स ये कैल्शियम नाइट्रेट है और हम आधा ग्राम जितना कैल्शियम नाइट्रेट यूज़ करेंगे। तो जैसे कि देख रहे हो फ्रेंड्स हमने आधा ग्राम जितना कैल्शियम नाइट्रेट ले लिया है और अभी फ्रेंड्स हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये आप सिंडर वाले प्लांट्स में भी अप्लाई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमारे ये जो देख रहे हो फ्रेंड्स मैंने रूट जोन के पास ये फर्टिलाइज़र अप्लाई कर दिया है। तो ये जो फर्टिलाइज़र है, ये फर्टिलाइज़र की वजह से हमारे जो प्लांट की जो स्टेम है वो मजबूत बनेगी, यानी कि जो बेजल शूट है वो मजबूत बनेगी और हो सकता है दूसरी बेजल शूट भी डेवलप हो सके यहाँ से। और जो लेटरल शूट्स है, यानी कि यहाँ से दूसरी छोटी-छोटी ब्रांचेस निकलनी चाहिए, वो भी ये प्लांट के ऊपर से डेवलप होगी।
अब जैसे कि फ्रेंड्स हमने आधा ग्राम जितना Calcium nitrate डाला है, आधा ग्राम जितना हमने पोटेशियम नाइट्रेट डाला है। अब फिर से एक दिन के गैप के बाद मैं फिर से आधा ग्राम जितना Calcium nitrate और आधा ग्राम जितना पोटेशियम नाइट्रेट फिर से मैं अपने प्लांट की सॉइल के अंदर अप्लाई करूँगा। यानी कि सिर्फ दो बार फ्रेंड्स ये फर्टिलाइज़र मैं अपने प्लांट की सॉइल के अंदर अप्लाई करूँगा, उससे ज़्यादा अभी मैं नहीं अप्लाई करूँगा। यानी कि आधा ग्राम आज मैंने डाल दिया है, कल एक दिन का मैं गैप छोड़ दूंगा और बाद में उसके बाद के दिन में फ्रेंड्स मैं फिर से आधा ग्राम जितना Calcium nitrate, आधा ग्राम जितना मैं पोटेशियम नाइट्रेट, ये दोनों चीज़ मैं सॉइल के अंदर अप्लाई कर दूंगा। तो ये जो फर्टिलाइज़र है, ये फर्टिलाइज़र की वजह से आपके प्लांट के ऊपर डेवलपमेंट आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। ये हमारा फर्टिलाइज़र का वीडियो था जो मैंने अभी ये प्लांट के पीछे मैं जो कंटिन्यू सीरीज़ चला रहा हूँ, ये हमारे जो रोज़ प्लांट के पीछे कौन कौन से फर्टिलाइज़र हमें टाइम टू टाइम कौन से स्टेज पे डालने हैं, तो वो चीज़ फ्रेंड्स आप समझ चुके होंगे। या तो अगर आपको कंफ्यूजन है तो बाद में आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, मुझे यूट्यूब पे कॉमेंट भी कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। अब फिर से नेक्स्ट फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स मैं आपको ज़रूर बहुत ही जल्द अपडेट करूंगा, जब मुझे लगे कि ये प्लांट को फिर से दूसरा फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत है, तब मैं फ्रेंड्स फिर से एक वीडियो बनाऊंगा और आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप मुझे टाइम टू टाइम ऐसे फॉलो करते रहोगे तो बाद में आपके रोज़ रोजेज़ भी बहुत अच्छे ग्रो हो पाएंगे। या मानसून की सीज़न में सबसे अच्छी ग्रोथ हम रोजेज़ के ऊपर से ला सकते हैं। बस आपको करेक्ट फर्टिलाइजेशन करना है, प्लांट की केयर करनी है, ठीक तरीके से वाटरिंग करनी है, सॉइल के अंदर के जो रूट सिस्टम है उसको मेंटेन करना है। मेंटेन कैसे कर सकते हैं, ह्यूमिक एसिड और ट्राइकोडर्मा की वजह से, तो उसके ऊपर भी मेरी वीडियो आएगी। तो ये कोई ऐसी चीज़ें हैं जो आपको कंटिन्यूस आपको प्लांट के पीछे ध्यान रखना है ताकि आपके जो प्लांट है वो अच्छी ग्रोथ कर सके। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।